जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम एक एंटी फंगल एजेंट के बारे में सीख रहे हैं, जिससे हम इसके मूल कॉम्पोजिशन ने माइकोनाजोल के नाम से जानते हैं। वैसे माइकोनाजोल जो एंटी फंगल एजेंट है वह सिंगल साल्ट में बहुत ही कम प्रयोग में लिया जाता है। ज़्यादातर यह मल्टीपल साल्ट जिसमें स्टेरॉयड और एंटीबायोटिक्स मिले होते हैं उसी का प्रयोग किया जाता है। बट आज हम सिर्फ और सिर्फ माइकोनाजोल सिंगल साल्ट के बारे में सीख रहे हैं कि यह माइकोनाजोल जो सिंगल साल्ट है यह कितना इफेक्टिव है और कितना इफेक्टिव रिजल्ट दिखाती है। यह जो माइकोनाजोल क्रीम है यह क्रीम फॉर्मेट में आपको 2% वेट बाय वेट की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। वैसे तो यह माइकोनाजोल के नाम से इजीली आपको मिल जाती है, बट इसके अलावा एक दो कंपनियां इसको अपना ब्रांड नेम देकर के बेचती है। तो अगर हम इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम्स की बात करें तो उसमें आपको Mycogut cream, Micogel cream, DK gel cream और माइकोडर्म क्रीम है। तो ये तीन चार इसके पॉपुलर ब्रांड्स है, बट जो माइको जेल वगैरह है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। आप इजीली इसको माइको जेल या फिर इसके मूल नाम माइकोनाजोल से परचेज कर सकते हैं। तो अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो माइकोनाजोल क्रीम है इसका किस किस कंडीशंस को ठीक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। तो जैसा कि वीडियो के शुरू में हमने जाना कि यह आपका एक एंटी फंगल एजेंट है, तो इसका प्रयोग आपको स्किन पे होने वाले जो तरह तरह के फंगल इन्फेक्शन है उसको कंट्रोल करने के लिए और साथ ही साथ ठीक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। यदि कोई व्यक्ति जिसके प्राइवेट पार्ट में किसी टाइप का फंगल इन्फेक्शन हो गया है, जैसे कि रिंगवर्म हो सकता है या फिर धोबी इच हो सकता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए व्यक्ति को यह माइकोनाजोल क्रीम प्रयोग में दिया जाता है। इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति जिसके नाखूनों में किसी टाइप का फंगल इन्फेक्शन हो गया है, व्यक्ति के सर में किसी टाइप का फंगल, स्काल्प में किसी टाइप का फंगल इन्फेक्शन हो गया है, तो उन कंडीशंस को भी कंट्रोल करने के लिए जो डॉक्टर है यह माइकोनाजोल क्रीम आपको रिकमेंड करते हैं। इसके अलावा इसका प्रयोग आपको ड्राई और फ्लैकी स्किन जो होती है, मतलब जो स्किन ऊपरी सतह हट रही होती है, तो कई बार जो डॉक्टर है उसके ट्रीटमेंट में भी यह माइकोनाजोल क्रीम आपको रिकमेंड करते हैं। और इसके अलावा इसका प्रयोग आपको जॉक ईच और साथ साथ जैसे थ्रश वगैरह जैसी समस्या और साथ साथ व्यक्ति को जब नाखूनों में किसी टाइप का फंगल इन्फेक्शन वगैरह हो जाते हैं या फिर दो उंगलियों के बीच में जब हो जाते हैं, तो वैसे कंडीशंस को भी कंट्रोल करने के लिए जो डॉक्टर है या माइकोनाजोल क्रीम रिकमेंड कर सकते हैं। अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो माइकोनाजोल क्रीम है इसको कैसे प्रयोग में लेना है। तो इस क्रीम को आप दिन में 2 से 3 बार इजीली प्रयोग में ले सकते हैं। जो भी आपका इन्फेक्टेड एरिया है आप उस एरिया को अच्छे से वॉश कर ले और वॉश करने के बाद साफ टॉवल से क्लीन कर ले। उसके बाद आप इस क्रीम को हल्की सी लेयर में ज़रूर लगाएं उस सतह पे।
तो ऐसा अगर आप दिन में दो से तीन बार करते हैं तो एक हफ्ते के अंदर ही आपको बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अब यह जो miconazole cream है, अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करते हैं तो वैसे ज़्यादा टॉपिकल यूज के लिए प्रयोग में लिया जाता है तो इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखे गए हैं, बट फिर भी अगर आपको साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलता है तो हो सकता है आपको थोड़ा रेडनेस, स्वेलिंग, ईचिंग या फिर ब्लिस्टर्स वगैरह आपके स्किन पे बन सकते हैं जहाँ पे आपने इस क्रीम को अप्लाई किया है। अगर ऐसा कोई साइड इफेक्ट देखने को मिलता है तो आप इस क्रीम को यूज में लेना बंद करें और एक बार आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। और अब वीडियो के लास्ट में अगर हम इस miconazole cream के सेफ्टी एडवाइसेस की बात करें तो सेफ्टी एडवाइसेस में मैं यही बताऊंगा कि आप इसका प्रयोग किसी भी एज ग्रुप के लिए खुद से ना करें। वैसे या टॉपिकल यूज के लिए प्रयोग में लिया जाता है तो आप ले सकते हैं, बट फिर भी अपने रिस्क पे लें और बच्चों के लिए आप खुद से प्रयोग में ना दें। अगर डॉक्टर का रिकमेंडेशन आता है तभी आप बच्चों के लिए प्रयोग करें। तो I hope दोस्तों मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दिया हो इस miconazole cream के बारे में। तो मिलता हूँ अब आपसे अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।